पर्माने अभी मुत्यफ़क आतोर पर इंडिया एलाइंस का उनको वोद देने का अपने हग तहीं का इस्तमाल करने का भज़बूर उसकी हमायद भी करती है और ताहीं भी करती है इंशालब रजीम अभियाद के सामें और माय अकराम तुश्युद्राएंगे और अपने अप हमाहता करेंगे उसे वुचएंगे के आप किसी कि हमायकी हैं और सारे कि सारे यही कहेंगे कि हम इंडिया एलाइस के सपोट में बहुत बहुत हरेंगे कर देन्हां कियादत के बाद क्यों natural करते हिमाययु का मुसल्मान है उसका support भी नहीं कर दें हो अल्हादि ला हम मुसल्मानों को कभी क्या है मुसलिम जयादत से इंकार नहीं है यकीनलिए यह बहुत-वड़ा मुसल्मानों के अंदर program है वहाद बड़ी मिश्कील है मुसलिम जयादत की नहीं कर बाते हैं उसको तयार हुनी फुट पाते हैं तो इसकी बड़ी अभी फिरहाल तो उनका कोई ना एक उनका ना कुछ माहोल अभी फिरहाल यहां बना हुआ ना कुछ ने पहले से कुछ ऐसी पोशिश्या मैंने दें अगर वो इससे पहले जो इनका इनका विधान सब्सक्राइब कर दो तो समझो सल्मानों का वोट बढ़ने की वज़े से क्या है वो के इधियेट जीत नहीं पाया वगरना अगर इसमानों का ये तर्पव और परता इम कि इसके उपियार से हम जहें दूर है या इंकार करते हैं या इसकी खिलावम लेकिन माहुल आप देखें कुछ आप स्यासी शुद्व है की कि नहीं कि एक माहुल पुरा बना हुआ है बच्छा बच्छा एक इसमाने निक की जगा थी मेहां तो एक बच्छा कुछा पूछा कि यह वो बालिया मामा को वोट दे निगए गया अलोपसी को देना है तो फिर वो नार लगाते वागे निपल जिता तो यह नि बुलने का मतलब यह कि बच्छे बच्छे की दबाहां पर रहे हैं तो जब इस तरह इतना आप लोग इधर उदर की बातों पर ठान आ द कि नमास के पहले भी दिवानशा जाना हुआ काफी जगों में हमारे मुसल्मान भाई जो कौउं के लिडर और रहुमा के लाते हैं उन लोगों ने कुछ ऐसी शक्सित को पकड़कर लेकर आया है इससे मुस्री वोट डिवाइड हो रहे हैं तो ऐसे इलागों में जो उन्हा कि नमाए ग्राम है दिवानशा का बटा हो गया और कॉडर रिगेड के पीछे साइड को पड़ता है जालिवन खापताराप का वहां से ऐसी हवासे आ रही है कि वालिया मापा को बोट नहीं देना है हमें किसी और टेटिविल्ट को बोट देना है इसने हमको जिलाई मुशी कि वालिया में आधि क्लास लगाइती तो ऐसे वोक में उन्हें समझाने की जरूरत है कि महेंदी और इसे बहुत जाय के उसके बहुत था क्लास मैं और से भी बड़ी जरूरत है हमारी आधिया उसकिनाड़ को इसे जञ़ड़ाद तो आप ऐसे चैंड़ु पोचिताये है ज तो उसको फॉरण वहाँ पर ऐसे लोगो जमा करें, जो लोग आपकी बात सुनते हैं, और कौंकर दर्द रखते हैं, उनसे कुछ कहें मैं द्यूल्टी के वाम से मिला रिश्क होगा, कि तन्जीम उल्मा एल्य सुनत अपनी जानिव से इलान कर रही है, कि आप बालिया मामा को ओड करें, अपना कीम की ओड दें, और जो आपके अहवाब, प्रिष्टेदार, दोस्त हैं, उनसे भी कहें कि अपना ओड जो कीम की ओ आपका, उसे बरबाद ना करें, बलके बालिया मामा को ओड करें, उसे सपोर्ट करें, बसमिकी ओड दो इसका होगा, इसके मताबी काम देखिये, लेकिन तो मसीबत है, कि हम सेक्टिलर पड़टी की ओनायत करें, जो अन्मा इकराम की बात पेश कर रहे हैं, हम उसकी करते हैं, और इंडिया आलाइंज, इसमिकी ओड़ट देकर काम देखिया करने की कोशिब करना चाहिए, बड़े अप्जबत हैं, किसी को जिताना, किसी जबहान, किसी पार्टी, या किसी विष्टेधार, ये अप्जबती है, बलकि हमारे के सहूरी है, कि हम इसे कंडिनेट को चितार करके लाने की कोशिश करें, जो हमारे मुल्क के आईएं को बचाने की कोशिश कराफ देश, तो दियोंगी में हमारे शेहर में इस जो अधुबत करनी, जो बीद्वार इंडिया लैंस के तरफ से एउनका दानाम स्वेध पातरे, मार्या मामा है, तो मैं आप अनुबसर मुला पूराइश करता हूँ, आप प्रोबसर मुलाकि ऑन्द्वार इंडानात्स है, ये तो हासुरी है, ये तो देने रह कि में हमारे बेट पीचे हमारे बार इस मीटिंट के लखक होने के बात, पालिया मामा हम उन्ही के सपोर्ट का रेलान करते हैं और इसके खिलाफ अगर कोई आकर आपको सिलाई मशीनिया दिलाता है या कोई एहसान किया है वो या दिलाके अगर आप से ओड मांग रहा है तो यहां दो बात जरूर समझ लीजिए एक यह कि वो कहीं से अपना पेट घर चुआ है वो कहीं से असुदा होकर आया है किसी से कुछ अपना मफाद हासे करके आया है तुम्हारी ताकत तोड़कर तुम्हारी कुवत तोड़कर तुम्हारे वक्त को बेकार करके तुम्हारे दुश्मन को तुम्हारे की मुकाबले में खड़ा करना चाहता है। इसलिए आपको चाहिए कि अपनी ताकत का सही इस्तेमाल करें अपने राइड का सही इस्तेमाल करें और जो है बालिया मामा ही का बटन दबाएं ये आप अपने ओपर लाजिब कर लें। इससे पहले जो कुछ रिटिम होई हमें खुद नहीं बालुक था कि किस मुर्माल पर रिटिम है। और जो मालुक था हो ये आप आएं कुछ उलमा ने अलग जमाग के रिटिम की हैं उन्हों अपना अपना नजलिया रखा है हमारी तरफ से कोई रिटिम और है हमारी अवाम जो है वो कन्फ्यूज है कि हम क्या करें ऐसे में आप लोगों को अवाम की रहनुमाई के लिए जम्ख होना चाहिए यह हम से कहा गया कुछ लोगों से कुछ और कहा गया तब हमने कहा ठीक है हम अपनी तमाम मस्रूतियाद छोड़कर अपनी काव्म के लिए हम जरूर आए सोयम हम वहाँ पहुँचे और खुद हमने और दूसरे ओलमा ने अपनी स्पीच में इस बात का इदाहर किया कि मुक्तजाए हाल ये है वक्त की सिच्वेशन ये है समय का तकादा ये है कि हम इंडिया अलाइंस को सपोर्ट करें बादिया मामा ही को पुछ दें साफ लख्सों में वहाँ कहा गया बातचू जिसके सारे उलमा की तखरीरों को इगनोर कर दिया गया साइट में लख दिया गया पसे कुछ टाव दिया गया और आफ वना ने अपना नजरिया मेडिया के सामने पेश कर दिया और उसी को शेयर कर दिया गया हमें बद्राम किया गया लहादा इस पराड को समझें इस धोके को समझें उसमें सिर्फ और सिर्फ विगाओवा की बा वो नाकाम हो गए नाकाम इसलिये हुए कि वुलमा सुलिया जाए वुलमा किसी के सहारे नहीं हैं वुलमा सिर्थ अल्ला के सहारे होते हैं। रहनुमा बनाया और कौम की बाग दोर हमारे हाथ में देकर हम सब को अपनी नयाबत सौभी। कितनी बड़ी जिम्मेदारी है ये हम साथ इस जिम्मेदारी को पूल चुके हैं। बनके हमको गाइड लें देते हैं। हमको सबब पढ़ाते हैं कि आप इस रास्ते उपर चलिये। दर्द का इसहार ये हैं प्यारे कब तक कड़कुद्री बने रहोगे। कड़क इस तरह की सिंदगी गुजारोगे। मेरी डाल ये हैं अच्छा ये भी सुनें। हर जमाद में आपको यूनियन मिलेगी। साथ का हजाम जो बाल खचता है। उसके यहां भी यूनियन है। मजदूरों में यूनियन है। हर तबगे में यूनियन है। अल्लाहु अक्पर। और जो कौम के रहम रहबर मुक्तदा बनाये गए थे। उनके यहां कोई यूनियन नहीं है। हम अपनी मरजी से कुछ कर रहे हैं। आप अपनी मरजी से कुछ कर रहे हैं। मुझ गिरे पड़े की राई यह है। यह एलक्षन जा रहा है। जो एलान हुआ उस पर अमल करें। इसके बाद आप जमा हों। पे लौब जमा हों। पे हिल्सोतमा जमा हों। अपनी यह साकत बनाएं। अपनी यह पुवत बनाएं। और जब ऐसे मॉमिंट आएं। तो खुद फैसला करें। कि हमारा अपना कोई कंडिडेट क्या एलक्षन जीत सकता है। सबके इतिपाक से। अगर जीत सकता है। ऐसी मॉमिंट है। तो हम सब दिर के उसको चिदाने के पीछे मैनत करें। सियासत का मैदान आपने छोड़ दिया उल्मा आज सियासत गंडी होके रह गई है। लोग इसका नजाइब फाइदा उठा रहें। अल्दा की ख़स्म खाकर ये फ़कीर कहता है। जिस दिर सियासत में उल्माने खदम रखा। उस दिर सियासत बाकीजा पुझाएब। उस दिर सियासत अपने वरुष कर जाएदा तब सियासी मैदान में तलाली नहीं होगी इन्साब होगा। इसलिए वक्त का अकाजा ये है कि पूरे मुझ के हिंदूस्तान, पुरे हिंदूस्तान के खलमा इस बात पर आमादा हों इस पर खौर चरें और पार्लामेंट में कम से कम नहीं ज़्यादा तो तस्वीश ही अपने नुमाइदे पहुचाएं तो सही मानों में नुमाइदे हों महानगर पालिका में आपके नुमाइदे हों ऐसा में में आपने नुमाइने हों, ये सब होगा महनस से होगा, एक ये भी अर्स करतूं, ये हम अपने जहें से निकाल दें, कि हम कोई किसी कंडिटेट को खड़ा करेंगे, जो सिर्फ मुस्लिम पूर्ज मिलेगा, नहीं, जब आप अगल की मैदा के मैदान में उदरोगे, पहचाम लेगी, तो फिर हो तुमारा साथ है, इसलिए हुटारे, अभी ये एलक्षन, जो कुछ है, ऐलाम हुआ उस पर अमद किया जाए, और आइंदा के लिए, हमारा अपना एक उनियम हो, जितने वाला नहीं, अंदर से साउधा करने वाला नहीं, किसी पार्टी से कुछ लेने देने वाला नहीं, बल कि अपना तिबान रखने माला, हमारा अथभी जित सतार चीख है, नहीं, हम जिस को समझें ओभारे कंडिशन पर हमारा बोठ लें, हमेरी स्कूर बना के देखो, तोके, हमें तालिज बना के देखो, हमारे लिए शेर में ये काम, हमारी खाए कर करेंगे हो तो हम अपनी कोम में एलाग करेंगे और आपको सपोर्ट करेंगे तक जब आपकी ताक्त रहेगी तो हर कोई आके आपके कदमों में छुगेगा ये मेरा नजर्या है तो इसलूरी नहीं कि आप इतिफाक करें मगर ये मेरा दर्द है जो मैं बोल करके अपना करना चाहता है वड़ना यही होगा मैंने भीमंडी में तकरीबन मुझे 22 या 23 साल हुए पूरा पश्पना पीत गया देखता हूं जैसे ही एलक्षन आता है कोई सहाथ उड़ते हैं पुरी कौम की ठेकेदारी जाहिर करके पीचे बरके खायक हो जाता है यही होता रहा है और और इस सब अपनी खायका हो में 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 मेरों पर और एक राम करेंगे एक हमों को मिलेंगे लाओना हमानी जेपे इाउर बात कर दो भीमोर कौम का बात कर दो आद हैं लाओ हमानी लाओना अईसे ही हमें महसुस हुरे हुआ हम बासा इस hiçbir हम पहुस pillow करेंठे से ऐलक्त से उम जूलमा को आपको दूना समिएं想। और उलमा कुम्हारी चाल समझ दो भूता है। जूलमा आधियां पढ़ाते हैं। फत्षभा पढ़ाते हैं। सेकहान के खुछायते पॉरहाते हैं। मौन सभाते हैं। और आप हमको deliveriesend आरे आएं। अल्ला करीम हम सब की लिफासत फर्माए और वोगी को बिलंग करने की हम सब को तौफीख अता फर्माए भिर एक बार कह देता हूं मुल्क के सम्मेदान को बचाओ और एक्रिमाटी में और जहां कहीं थी आँ इंडिया अरलाइंस के लोग खड़े हैं उन्ही को सपोर्ट करें बालिया भामा को गोट थें वक्त का तकाओ यही रहें तमाम खुलमाए एले सुन्नत का इसी बात का एलान दें आज की इस मजसित बुल्ला करीम अरभ परमाए अमारी कौन को अफासर आज़ाए आज़ाए